आज की डेस्टिनेशन थी dhankar monastery, जिसमें धंक का मतलब होता है एक क्लिफ यानी एक ऊंचा टीला, और कर का मतलब होता है एक फोर्ट यानी उस ऊंचाई पे बना एक किला। मगर यहां पहुंचने से पहले हमें देखने थे tabo caves, जहां कभी लोकल्स इस विंटर में जाकर के रहा करते थे। मगर इन मंजिलों की कोई अहमियत नहीं है अगर आपने मज़ा सफ़र में लेना नहीं सीखा।
Morning people, welcome back. और देखो क्या खूबसूरत सुबह, इतनी धूप हो रही है बाहर। बाहर का नज़ारा ना एक बार मैं आपको दिखाता हूँ। मस्त वाली बातचीत चल रही है रूम में। पहले ये देखो व्यू चेकआउट करो बाहर, ये है खूबसूरत नज़ारा। और अभी हम हैं टाबो में, तो टाबो का सीन कुछ ऐसा है। और सुबह के बज रहे हैं आठ और चलते हैं ज़रा। क्या लाए हो, कौन सी चाय लाए हो? ये हर्बल हर्बल टी, वाह वाह वाह, Thank you, खूबसूरत।
हर्बल टी, बहुत प्यारी है।
इसको ना पीछे जब काफिला चल रहा था रात में,
हाँ तुम लोग तो वहां पे जाके रुक गए थे, मैं तो पीछे से आ रहा था ना उनको लेके।
लेकिन ये भी ये मेरे को एक, अरे दे दो दो, दो पीस रखते। Thank you
दो रख दो, दो पीस।
thank you.
Hmm
Nice breakfast time. Reel बना रहे हो भाई साहब? हाँ हाँ, नाइस नाइस नाइस।
देखो यार शुभम समझता नहीं है तो फिर मैं मार खाएगा तो शुभम।
क्यों क्यों
मेरे फोन में चार्जिंग नहीं, चार्ज यूज बे बेवकूफ यूज कर रहे हो भाई। मैं तेरा आईडी आईडी सब उड़ा देगा, फिर मैं आईडी का वो कर दूंगा, डिसेबल आईडी कर दूंगा शुभम तेरी।
अहमद का दर्द बड़ा है। तो सारे बंदे देखो यहाँ बैठे हुए, ब्रेकफास्ट स्टार्ट हो गया। फिर निकलता है tabo caves.
टाबो में हमारे होम स्टे से tabo caves की दूरी सिर्फ और सिर्फ डेढ़ किलोमीटर थी और टाबो से काजा, जो कि आज की डेस्टिनेशन थी, वो सिर्फ अड़तालीस किलोमीटर। तो हमने दिन थोड़ा आराम से शुरू किया।
और ये है अंदर एक छोटा सा meditation room, I think meditation का है। अंदर वहाँ पे लगे हुए मैट वगैरह। ज़्यादा अंदर तो नहीं जाएंगे क्योंकि क्या पता मेडिटेशन का स्पॉट हो, बट कुछ ऐसा है। नाइस केव्स जैसा। उधर भी गए हो क्या तुम? वहाँ तक गए थे? यहाँ नहीं है कुछ?
यार ये हीटेड कितना है ना, बहुत हीटेड है यार। हाँ ये देखो कोने में बहुत फर्क है। ये देखो ऐसे मेडिटेशन के लिए मान लो या फिर हीटेड के लिए मान लो, मतलब बहुत गर्म है, मस्त। और सनलाइट भी आ रही है इससे, नाइस यार। आगे जो एक और जो एक्चुअल केव्स है ये तो बनाया हुआ है, जो नेचुरल केव्स हैं जिनको थोड़ा सा मैन मेड करके मतलब बनाया हुआ है, वो आगे चल के देखते हैं। शायद ये रास्ता जा रहा है आगे यहाँ से, और इसके पीछे दस मिनट का रास्ता है। <laughs> कैमरे में कैमरा है। <laughs> कुछ यहाँ बने हुए हैं, कुछ यहाँ पे बने हुए हैं, और ऊपर भी हैं। पहले नीचे का देख के आता हूँ। अच्छा ये तो बनाया हुआ है ना मैन मेड जैसा ना अंदर,
हाँ, ये टाइम पे यहाँ रहा जाता था जब ठंड ज़्यादा होती थी और रहने के लिए कुछ घर नहीं होते थे, तो उस तरह से ये कैव्स को बना के,
मतलब उसमें डोर लगा दिया मैंने। हाँ जब मतलब ठंड बहुत ज़्यादा हो जाती थी तो यहाँ रहते थे। अंदर से हीटेड भी है ये, काफ़ी हीटेड है अंदर से ना, गर्म है।
हाँ हीटेड है, और उन पे उन्होंने उसको पूरा कवर भी किया हुआ है अच्छे से, छतों को किसी पेंट से इन्होंने उसको कवर अप किया हुआ है और अपना रहने का बनाया हुआ है।
हाँ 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 ये देखो ना दिख रहा है प्रॉपर प्रॉपर परफेक्ट। ऊपर से मतलब ताकि ठंड या पानी ना आ सके, मतलब स्नो पिघल के।
हाँ, टेम्परेचर इतना अंदर नहीं आ पाता।
हाँ अंदर गर्म है, देखना अहमद गर्म लग रहा है, गर्म है ना, मैं अभी आ ही जाता हूँ यार। हाँ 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 हम्म ये पेंट किया हुआ है।
पेंट है।
हाँ मतलब वो लगा लो, टारमैक रोड का होता है शायद, तारकोल, वही है वही है ना, गर्म रखने के लिए। नाइस यार, अच्छा लगा, मतलब मस्त हीटेड है। बाहर से एकदम से ठंडी हवा और ठंडा है सब कुछ। पूरा ग्रुप अपना अभी यहाँ पे। और एक चीज़ और दिखा देता हूँ, वो नीचे आप देख रहे हो वहाँ पे, वो है पुराना वाला जो monastery है, पुरानी जो मिट्टी वाली है, और एक नई भी बन चुकी है, मतलब tabo monastery जो पूरी मिट्टी से बनी हुई है। पता नहीं आपको कितनी दिख रही है। तो अभी के लिए शायद हम ये वाला तो नहीं जाएंगे, लेकिन अभी हम जा रहे हैं dhankar monastery. है भाई dhankar दे, देखनी है dhankar?
हाँ।
चलो फिर आ जाओ।
ट्रैक से नीचे उतर के अपने होम स्टे में एक फ़ोटो क्लिक करवाने के बाद हम निकल गए काजा की तरफ, और जहां बीच में dhankar monastery भी आने वाली थी।
All right guys, good morning and good morning from Tabo. तो आज जो है हम टाबो में हैं और काफिला पीछे पीछे आ रहा है। तो आज का प्लान कुछ ज़्यादा बड़ा नहीं है, छोटा ही है। आज हमें आराम करना है क्योंकि दो दिन से हम बहुत खींच रहे हैं। शूटिंग स्टोन जोन है ये सारा, ऊपर से पत्थर वत्थर गिर रहे हैं। ये देखो रोड पे पड़े थे ना पीछे पत्थर ही पत्थर कितने सारे। बढ़िया, नीचे पानी कितना सुंदर है यार, नीचे ब्रिज देखो कितना प्यारा है ड्रोन शॉट लेने के लिए ना। तो जितने भी देखो ऊपर से वाटरफॉल आ रहे हैं लेफ्ट साइड से, सारे जमे हुए हैं। ये देखो सब जम रखे हैं फ्रोजन। अब जैसे इन पे धूप पड़ेगी, अभी धूप नहीं है इसलिए ऐसे धूप पड़ेगी फिर पिघलना शुरू हो जाएंगे, पानी बन जाएगा। इसीलिए वो नीचे नदी का पानी इतना ज़्यादा ब्लू दिख रहा है, देखा ना। तो फाइनली ओपन लैंड आ गया थोड़ा सा। और ये देखो क्या ओपन खुली वैली लग रही है भाई साहब, एकदम खुला, नाइस।
All right people, welcome back. तो we are on the way to Kaza और ये खड़ा है अपना काफिला, वो खड़ा है अपना राइनो, और ये पूरा अपना पंद्रह बाइकों का काफिला जिसमें दो बाइक और ऐड हो गई है, मतलब वहाँ पीछे दो भाई लोग और हैं, सत्रह बाइक हो गई और निकल रहे हैं आगे काजा की तरफ। तो आगे चलते हैं और अपडेट देते हैं। ओके पीपल, तो यार पता है क्या हुआ, अभी ग्रुप का ड्रोन शॉट ले रहा था और जहाँ ड्रोन शॉट लिया वहाँ बहुत ओपन रीजन है, तो मैं पीछे खड़े हो जाता हूँ फिर ड्रोन शॉट लेता हूँ, और चलते चलते तो नहीं लेते हम। अब हुआ ये है कि ये रोड जो आप देख रहे हो बहुत ज़्यादा पतली है, तो ग्रुप को रुकने का मौका है, जगह ही नहीं मिली होगी क्योंकि फिर जाम लग जाता है ना सामने से, तो मैं ही पीछे हो गया हूँ। <laughs> वो सारे आगे निकल गए। थोड़ा सा भगाते हैं और कैचअप करते हैं ग्रुप के साथ ताकि फटाफट से dhankar monastery पहुंचा जा सके। नीचे से रोड है, वो रोड जा रहा है पक्का, नीचे से ही है, जाओ फिर। अरे रास्ता नीचे से है, उनको क्लियर कराओ, इनको क्लियर कराओ, इनको क्लियर करो, रास्ता दो, पीछे हो जाओ, घुमा लो, नीचे घुमा लो, नीचे कह रहे हैं। तो dhankar monastery का रोड वैसे तो एज पर गूगल मैप ये है, बट वो ऊपर कह रहे हैं कि नीचे से जाना है, पता नहीं क्या है, देखते हैं एक बार आगे चलते हैं, पता चल जाएगा। चलो भाई चलो। अच्छा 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 अच्छा, ये है वो चढ़ाई। हाँ नेहा चलो चलो, नेहा अच्छी चला रही है बाइक।
हाथ हिला रहे हैं, जैसे ही हम निकलते हैं ना कहीं से भी कैमरे खुल जाते हैं। <laughs> एक ट्रैवलर खड़ी है, उसमें दस लोग निकले हैं, फोन लड़कियां लड़के फोन की वीडियो खोली और मुस्कुरा के हाथ हिला रहे हैं। <laughs> होए होए क्या ज़बरदस्त व्यू है। तो ये देखो क्या पिलर जैसे खड़े हैं यार, नेचुरली बने हुए, और वो है monastery.
बट monastery के ट्रैक से ज़्यादा चैलेंजिंग हमारे लिए लिमिटेड पार्किंग स्पेस में अपनी पंद्रह बाइकों को पार्क करना था।
लेफ्ट स्टैंड लगाओ, इस तरफ का स्टैंड लगाओ, इधर का स्टैंड लगाओ, कोई बात नहीं लगाओ, कहीं नहीं जाएगा, बस।
बाहर आ जाओ तुम, क्या इधर आ जाओ बाहर, आगे आराम से आ रही है क्या?
बस
लॉक नहीं हो रही गाड़ी।
यहाँ से निकलना, ठीक है। और कौन है?
अरे बस सुनो, इसको थोड़ा यहाँ खिसका दो, इसको यहाँ शुभम के बीच में लग जाएगी। शुभम की बाइक पतली है, कुछ भी साइड में नहीं है, हाँ बीच में लग जाएगी शुभम वाली। ठीक है,
तुमने मेन स्टैंड डाल दिया क्या?
हाँ मैं नहीं लगाओ, ठीक है ये मैं नहीं, पहले इसको तो करने दो, ऐसा पहले इसको करना पड़ेगा।
इसको उधर करना है ना, ये कहाँ करूँ?
हल्का सी उधर खिसको शुभम।
चलो भाई चलो। क्या लगता है अंदर फोटोग्राफी अलाउड होगी कि नहीं?
dhankar monastery, जिसमें धंक का मतलब होता है एक क्लिफ यानी एक ऊंचा टीला, और कर का मतलब होता है एक फोर्ट यानी उस ऊंचाई पे बना एक किला। अब क्योंकि ये किला थाउजेंड फीट की ऊंचाई पे बना है, सेवनटीन्थ सेंचुरी में spiti valley का ट्रेडिशनल कैपिटल भी रह चुका है। और अगर आपको इसके बारे में और जानने का मन कर रहा है तो एक बार यहाँ की ट्रिप ज़रूर प्लान करना।
भाई मस्त है यार, वहाँ ऊपर का व्यू पॉइंट बहुत अच्छा है। लोगों के मुंह उतरे हुए क्योंकि भूख लगी है बहुत ज़्यादा, लेकिन मैं फोटोज और कंटेंट लिए जा रहा हूँ। क्या ये सच है? अरे यार चलो फिर खाते हैं, चलते हैं। <laughs> मुंह पे बेइज्जती होगी अब क्या। <laughs> क्या कह रहे हो आप? बोलो कैमरे पे।
हम्म बस एक घंटे में काजा पहुंचेंगे यहाँ से।
अरे जो कैमरा खुलते ही जोश आ गया।
देखो भाई साहब ये इधर जो
मैगी बोला था किसी ने?
हाँ मैगी बोल रखी है दो।
आ गए तो आ तो गई यार।
हाँ दो बोली है भाई।
यार मैगी मेरे को भी खिलाओ यार तुम। अब चावल दिखा दिया, मैगी का मन कर। चलो खाओ यार, खाओ खाओ खाओ।
फिफ्टी फिफ्टी करते हैं। नहीं फिफ्टी फिफ्टी करते हैं, फिफ्टी फिफ्टी करते हैं यार, खाओ ना।
अरे मजाक कर रहा हूँ, खाओ। चलो भाई खाना स्टार्ट करें जरा, फिर काजा पहुंचाएं आपको कि हमें मिलने वाला है आगे क्या होगा। बढ़िया। तो काफिला मेंबर्स यहाँ वहाँ डिस्ट्रीब्यूटेड थे, थोड़े से कंटेंट ले रहे थे यहाँ वहाँ, फोटोज़ वगैरह अलग अलग, हर किसी की अपनी अपनी मर्जी है। तो इस ग्रुप में कोई किसी के हिसाब से नहीं चलता है, सिर्फ लाइनअप को छोड़ के जब तक साथ चल रहे हैं। एक डेस्टिनेशन पे पहुँचने के बाद जिसको जहाँ शूट करना है सब ओपन और फ्री है।
सनलाइट सिर्फ तब तक थी जब तक हम एक हाइट पे थे, मतलब ये वैली में नीचे उतरते ही सनलाइट चली गई। और इस वैली में जहाँ सनलाइट ना हो वहाँ जमा हुआ पानी आपको ज़रूर दिख जाता है, मगर इस बार सिर्फ पानी नहीं, एक पूरा का पूरा वाटरफॉल ही जमा हुआ था।
All right people, welcome back. और आज का अपडेट कुछ ऐसा है। शुभम क्या हाल चाल? पीछे का नज़ारा देख के तो मतलब रहा नहीं जा रहा, इतना खूबसूरत व्यू है, क्या बात है। तो नीचे चलते हैं और कुछ सिनेमैटिक्स नीचे से दिखाते हैं।
और जैसे जैसे अंधेरा बढ़ता चला गया, मतलब लाइट और कम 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 होती गई, वैसे वैसे हम लोग डेस्टिनेशन के और नज़दीक पहुंचते गए। और डेस्टिनेशन मतलब काजा।
नहीं मैं कह रहा हूँ आज का भी हो गया काम।
तो काजा में एंट्री कुछ इस तरीके से हुई है। देखो हाइड्रेशन बैग है और ये मेरा बैग वेस्ट बैग था, तो ये पढ़ पढ़ के जम गया है, देख रहे हो। अभी देखा मैंने उतारते समय। वाह, क्या कह रहे हो फिर से बोलो। <laughs> कवर बढ़िया था। All right people, welcome back. तो कुछ ऐसा है रूम जिसकी हालत ऑलरेडी बिगड़ चुकी है, मतलब ये है बुखारी। और आज क्या ये है हमारे अहमद भाई साहब, भैया भी आ गए। बुर्जी किसने मंगाई थी? अरे वो भैया कहाँ गए? वो उधर उस वाले रूम में होंगे भाई।
ये वाले ये वाले
हाँ हाँ इधर वाले में, हाँ, इधर देखो एक बार। ओके, तो ये है अहमद भाई साहब जो नीचे पड़े हुए हैं, ठीक है, क्योंकि बुखारी बस गर्म हो रही है तो और आराम कर रहे हैं। और पता है मैं अभी काजा पहुंच चुका हूँ और देखो कौन आया है। तो संडे मीटअप पे भाई हमें मिले हुए थे, जो अर्जन वैली वाली एक रील डाली थी मैंने, उसमें भाई थे हमारे साथ। और सचिन ढाका जी यहाँ ऑलरेडी आए हुए हैं और दो हफ्ते से आप इधर ही हो जी। तो अब प्लान कुछ ऐसा है कि अभी क्योंकि नेक्स्ट राइड भी हम बना रहे हैं, आपको बता देते हैं कश्मीर, तो भाई शायद ज्वाइन कर सकते हैं काफिले में, welcome aboard. तो आप लोगों को भी इसी बहाने मैंने अपडेट दे दिया। तो फिलहाल कुछ ऐसा ही है, बाकी खाते पीते दिन एंजॉय करते हैं, बाकी मिलते हैं आगे नेक्स्ट अपडेट में। तो सोने से पहले की चाय भैया लेके आ गए, बढ़िया। लोग देखो उठ उठ के चाय पी रहे हैं हमारे, लोगों को पता भी नहीं है लोग रिकॉर्ड हो रहे हैं, कोई आइडिया नहीं। <laughs> तो चलो यार थोड़ा सा काम वाम कर रहा हूँ, कुछ कंटेंट वगैरह बना लेते हैं और उसके बाद लेते हैं आप लोगों से इजाज़त। तो वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कर देना, चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब कर देना, ऐसी और वीडियोस देखना चाहते हो तो शेयर करते रहना यार। Until we meet you next time, be happy, be safe and keep travelling. Bye bye.
Yes yes, थोड़ा झुको, यस यस। अरे भाई नीचे हो जाए भाई। या।
Think about me one more time before you go. Someday you'll know.